मैं दीपाली, आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 6 दिसंबर 2023 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिविटी से भरा हो सकता है। आज के दिन आपको कार्यक्षेत्र से संबंधित कोई सूचना, संकेत, निर्देश या कोई एक इम्पॉर्टेंट अपॉर्चुनिटी या अवसर किसी एक महत्वपूर्ण या व्यक्ति विशेष की तरफ से मिल सकता है। अगर आप उसे चैनलाइज करेंगे या अपने जीवन में लागू करने की कोशिश करेंगे उनके दिए हुए किसी सुझाव को या परिस्थिति को, तो आपकी सिचुएशन ऑटोमेटिकली अच्छी होती हुई आज के दिन आप देखेंगे। कार्यक्षेत्र में विस्तार के आयाम आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ आज के दिन आपको और अच्छी परिस्थिति कार्यक्षेत्र में सफलताओं के नए आयाम होते हुए जो खुल खुलेंगे वो आप देख सकते हैं। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। सिचुएशंस वृषभ राशि वालों आपके लिए सामान्यता रहेगी, कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा, मन आपका शांत रहेगा, लोग आपके काम की तारीफ करते हुए नजर आएंगे। साथ ही साथ आज के दिन आप अपने और अपने परिवार के लिए कोई महत्वपूर्ण डिसीजन ले सकते हैं जो आगे की परिस्थिति को या सिचुएशन का आकलन करना या प्लानिंग करने में आपकी मदद कर सकता है। अगर आप अब्रॉड सेटलमेंट से संबंधित कोई भी मैटर से जूझ रहे हैं या पेपर वर्क आपका कहीं पर रुक गया था जो आगे नहीं बढ़ पा बढ़ पा रहा था, अब वहां पर आपको पॉजिटिविटी सब तरफ से देखने को मिलेगी। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। मिथुन राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए स्वास्थ्य संबंधित चिंताओं को बढ़ा सकता है, खासतौर से सेकेंड हाफ के बाद। आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा सचेत और सजग रहने की ज़रूरत है। लंबे समय से चल रहा कोई फाइनेंशियल मैटर या अगर कोई लीगल मैटर कोर्ट पे पेंडिंग था तो उसमें अब आपको सफलता मिलेगी या फैसला आपके पक्ष में भी आ, आएगा, ऐसा माना जा सकता है। पारिवारिक स्थिरता के साथ साथ आज के दिन आप अपने लिए भी आपको ज़रूरी है टाइम निकालें जिससे कि आप रेजुविनेट हो सकें। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, आपके लिए सिचुएशंस पॉजिटिव रहेंगी। आज के दिन कार्यक्षेत्र में कोई महत्वपूर्ण अवसर आपके सामने आ सकता है जो लॉन्ग टर्म में मटेरियलाइज हो सकता है, या आज के दिन में पराक्रम में वृद्धि होने के साथ साथ जो कॉन्फिडेंस लेवल में आपके इजाफा होगा उसी के तहत आज के दिन आपको कोई इंपॉर्टेंट जिम्मेदारी या कोई इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट या महकमा या कोई टास्क दिया जा सकता है जिसको अगर आप पूर्ति करेंगे, जिसको ख़त्म करेंगे अच्छे तरीके से, तो वो आपकी फर्दर विजिबिलिटी का कारण बन सकता है। साथ ही साथ जो लोग निजी व्यवसाय में विस्तार करने की सोच रहे थे उनके पास भी आज के दिन कोई ना कोई अवसर आ सकता है। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। आपके लिए परिस्थितियां सिंह राशि वालों बिल्कुल अनुकूल रहेंगी, पॉजिटिव रहेंगी, कहीं से कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। लोग आपके काम की तारीफ भी करेंगे। साथ ही साथ आज के दिन आपकी तो विजिबिलिटी ऑलरेडी बनी हुई है।
आज के दिन आपको सिर्फ अपने आप को रिव्यू करना है, अपनी गलतियों को समझकर उस पर काम करने की ज़रूरत है। आज के दिन निवेश करने से आपको अपने आप को बचाना चाहिए, क्योंकि अगर आपने पहले 10-15 दिन में या पिछले महीने कुछ निवेश करने का सोचा था या कर चुके हैं तो वही परिस्थिति आपके लिए अब आगे लाभदायक सिद्ध हो सकती है। आज के दिन लीगल डॉक्यूमेंट जल्दबाजी में किसी भी प्रकार का साइन ना करें, क्योंकि वो आपके लिए चिंता का सबब लेटर ऑन बन सकता है। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। आपके लिए सिचुएशंस कन्या राशि वालों बिल्कुल ठीक रहेंगी, कोई नेगेटिव सिचुएशन नहीं है। पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी, परिवार के लोगों का साथ बना रहेगा, लोग आपके काम की तारीफ करेंगे। साथ ही साथ आज के दिन पारिवारिक स्थिरता को लेकर आप कोई महत्वपूर्ण कोई डिसीजन भी ले सकते हैं जो आपके और आपके परिवार के बीच में जो अगर कम्युनिकेशन गैप हो रहा था, कोई छुटपुट बहस हो रही थी या कहीं ना कहीं आपको लग रहा था कॉन्फ्लिक्टिंग सिनेरियोज अराइज हो रहे हैं, वो अब ख़त्म हो सकते हैं। नए घर में भी प्रवेश कर सकते हैं, नई परिस्थिति में भी आप अपने आप को ढाल सकते हैं। यानी कि परिवार में अगर कोई सिचुएशन या कोई एनर्जी चल रही है उसको आप ब्रेक करके पॉजिटिव एनर्जी इन्फ्यूज़ कर सकते हैं। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। आपके लिए परिस्थितियां तुला राशि वालों कार्यक्षेत्र में सामान्यता रहेगी, कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। कार्यक्षेत्र में स्थिरता और बनी रहे, इसके लिए आज के दिन आपको सभी तथ्यों को रिव्यू करने के बाद आगे बढ़ने की ज़रूरत है। अपने ऊपर थोड़ा सा आपको ध्यान और देना पड़ेगा, अपनी गलतियों को सुधार कर अगर आप आगे बढ़ेंगे तो कार्यक्षेत्र में स्थिरता के साथ साथ आज के दिन रिकग्निशन की भी सिचुएशन बनेगी। निजी व्यवसाय के विस्तार के बारे में सोच रहे थे तो आपके पास कहीं ना कहीं से सामने से मदद आ सकती है। अगर उस मदद को आप समझेंगे तो देखेंगे आपके लिए पॉजिटिविटी बनी हुई है। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पूर्ण स्थिरता का माना जा सकता है। सामान्यता रहेगा, कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। लंबे समय से चल रहा अगर कोई पारिवारिक तनाव होगा जो कि आपको लगता है कि लेटर ऑन कोर्ट में जा सकता है, आज के दिन उस सिचुएशन को अगर आप टैक्टफुली हैंडल करेंगे तो आपके लिए पॉजिटिविटी बनेगी। यहीं पर कोर्ट से पहले ही आपका सोल्यूशन निकल सकता है। जो लोग निवेश करने के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारे ऑप्शंस देख रहे थे और उनके सामने कोई अप्रोप्रिएट ऑप्शन नहीं आ रहा था, अब उनके सामने वो ऑप्शन आना शुरू हो जाएगा। आप अपने इन्वेस्टमेंट पार्टनर को भी आज के दिन रिव्यू कर सकते हैं। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। आपके लिए परिस्थितियां धनु राशि वालों बिल्कुल सामान्य रहेंगी, लेकिन आज का दिन थोड़ा सा टायरिंग और टैक्सिंग हो सकता है। कार्य क्षेत्र में बहुत ज़्यादा आपकी व्यस्तता हो सकती है, वर्कलोड भी ज़्यादा हो सकता है। निजी व्यवसाय में अगर आज के दिन आपको लगता है कि कुछ प्रोडक्ट लाइन को आपको इंट्रोड्यूस करना है, कुछ बिजनेस में नए प्रोडक्ट्स को लेकर आना है, कुछ इनोवेशन करना है, कोई नई टेक्नोलॉजी या नई स्ट्रैटेजी लगानी है, आज का दिन उससे संबंधित महत्वपूर्ण माना जा सकता है। पारिवारिक स्थिरता पे आज के दिन भी आपको हो सकता है काम करने की ज़रूरत पड़े। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। आपके लिए सिचुएशंस मकर राशि वालों पॉजिटिव रहेंगी, मन आपका शांत रहेगा। कार्य क्षेत्र में परिस्थितियां आपके लिए अनुकूल होते हुए जो मुश्किल रास्ते थे अब आपके लिए वो खुलते हुए नजर आएंगे। निजी व्यवसाय करने की सोच रहे थे या निजी व्यवसाय आपने किया है तो आपके लिए परिस्थितियां अनुकूल हैं। जिन लोगों ने रिलोकेशन किया है, सिटी या कंट्री चेंज करी है या कहीं और जाने की सोच रहे हैं या प्लानिंग कर रहे हैं, वो परिस्थिति आपके लिए अनुकूल रहेगी। लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल स्टेबिलिटी यहाँ से आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। आपके लिए परिस्थितियां कुंभ राशि वालों बिल्कुल अनुकूल रहेंगी। माता पिता के स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा चिंतित हो सकते हैं। किसी बुजुर्ग व्यक्ति की तरफ से आपको बहुमूल्य राय मिल सकती है जो आज के दिन आपके जीवन में बदलाव ला सकती है। अपने गुरु या मेंटोर के दिए हुए सीख या उनके दिए हुए वचनों को अगर आप अपने जीवन में उतारेंगे तो आज के दिन आपके लिए परिस्थितियां अनुकूल होंगी और आप, आप अपने आगे आने वाले अगले साल से छः महीने की प्लानिंग अच्छी तरह से कर पाएंगे। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी भी इंडिकेटिव है, लेकिन आज के दिन आपको सोच समझकर अपने आगे की अगर आप इन्वेस्टमेंट पैटर्न को देखना चाहते हैं उसको आकलन करिए और आप इन्वेस्टमेंट करने की सोच सकते हैं। कार्य क्षेत्र में आज के दिन आपके लिए परिस्थितियां अनुकूल होंगी, विजिबिलिटी भी बढ़ सकती है। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि वालों, आपके लिए सब तरफ से पॉजिटिविटी इंडिकेटेड है। मन आपका शांत है, विचारधाराएं आपकी प्रबल हैं, लोग आपके काम की तारीफ करते हुए नजर आएंगे। साथ ही साथ आज के दिन अगर आप किसी न किसी आयाम पर पहुंचना चाह रहे हैं, अपने ऊपर काम करना चाह रहे हैं, परिवार के लिए कुछ करना चाह रहे हैं, मल्टीपल इनकम रिसोर्सेज पे अगर आप फोकस करना चाहते हैं, परिवार के किसी सदस्य के साथ या उसके लिए कुछ करना चाहते हैं, तो वो सिचुएशन या परिस्थिति आज के दिन आपके सामने आएंगी। मन आपका शांत रहेगा। आज के दिन आप दया धर्म में भी कुछ ना कुछ आपकी रुचि रहेगी। परिवार के वृद्धतम सदस्यों के साथ बताया गया समय आपके लिए लाभदायक सिद्ध हो सकता है। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।